Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, प्रस्तुत है आज की ब्रेकिंग न्यूज़। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा चाहिए तो ना कराएँ गैर शैक्षणिक कार्य। कमीशन खोरी में पंद्रह साल में ही जर्जर हो गए जिले के 22 बेसिक स्कूल। यह परिषदीय विद्यालय दे रहा निजी स्कूलों को कड़ी टक्कर। बेसिक शिक्षा विभाग के खाते में रकम, फिर भी नौनिहाल झेल रहे सर्दी का सितम। अंतिम समय का न करें इंतजार, अभी फाइल करें अपना आईटीआर। परिषदीय विद्यालयों में दम तोड़ रहा मिशन कायाकल्प। नवनियुक्त शिक्षकों की सत्यापन सूची में गोलमाल का मामला उठा। आइए देखते हैं दोस्तों खबरें विस्तार से। यहाँ दोस्तों आप देख पा रहे हैं खबरें विस्तार से KINSMAN eHUB यूट्यूब चैनल पर। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा चाहिए तो ना कराएँ गैर शैक्षणिक कार्य। अलीगढ़ कृष्णांजलि नाट्यशाला मंच पर उत्तर उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ शाखा की ओर से बृहद शिक्षक सम्मेलन का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि पूर्व एमएलसी जगबीर किशोर जैन ने कहा कि सरकार शिक्षकों से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा चाहती है तो शिक्षकों से गैर शैक्षणिक कार्य न कराए जाएं। कहा, यदि शिक्षक पुरानी पेंशन बहाली चाहते हैं तो उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में सरकार के खिलाफ शिक्षक और कर्मचारी वोट करें। कार्यक्रम के अध्यक्ष डॉक्टर रक्षपाल सिंह ने कहा कि वह नई शिक्षा नीति से संतुष्ट नहीं है क्योंकि इसमें बहुत खामियां हैं। उप शिक्षा निदेशक डॉक्टर इंद्र प्रकाश सोलंकी ने कहा कि वह शिक्षकों की हर समस्या सुनने के लिए तैयार हैं। शिक्षा नीति को चुनौती के रूप में शिक्षकों को स्वीकार करना होगा। मंडलीय शिक्षा निदेशक बेसिक डॉक्टर पूरन सिंह ने कहा कि परिषदीय विद्यालयों के बच्चों ने जो सांस्कृतिक कार्यक्रम किए वह प्रशंसनीय है। बीएससी सत्येंद्र कुमार ने कहा कि उत्तर प्रदेशीय शिक्षक संघ सबसे बड़ा संघ है। संघ द्वारा प्रस्तुत सभी समस्याओं का शीघ्र समाधान किया जाएगा। जल्द से जल्द नवनियुक्त शिक्षकों के अभिलेखों के सत्यापन कराया जाएगा। वित्त एवं लेखाधिकारी डॉक्टर अनिल यादव द्वारा कुछ शिक्षकों को लेखा पर्ची दी गई। कहा, सभी शिक्षकों के वेतन अवशेष शीघ्र भुगतान किए जाएंगे। डॉक्टर नरेश कुमार ने कहा कि पुरानी पेंशन बहाली के लिए शिक्षक और कर्मचारी मिलकर संघर्ष करते रहेंगे। राजेश कटारा, डॉक्टर हरेंद्र नरेंद्र नरेश चंद्र चौधरी, रमेश सिंह, राधेश्याम शर्मा आदि ने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम का संचालन जिला मंत्री मुकेश कुमार सिंह ने किया। जिला अध्यक्ष कौशलेंद्र सिंह ने अतिथियों का आभार जताया। इस अवसर पर कश्मीर सिंह, अजीत सिंह, दिनेश सिंह, कमल सिंघल, गोपाल गुप्ता, अमित चौहान, सुधीर शर्मा, राजेंद्र अत्री, निहाल सिंह, नरेश चंद्र, हरवीर शर्मा, टकड़देव राजी, मुकेश कुमार, अशोक कुमार, तरुण दीक्षित, शकील बाबू, उमेश वर्मा, नीरज सिंह, मनोज शर्मा, संजय वर्मा, सुनीता यादव, मंजू सिंह आदि मौजूद रहे। कमीशन खोरी में पंद्रह साल में ही जर्जर हो गए जिले के 22 बेसिक स्कूल। लखीमपुर खीरी परिषदीय स्कूलों में अतिरिक्त कक्षा कक्ष बनाने में निर्माण प्रभारियों और शिक्षकों द्वारा किए गए घपले सालों बाद उजागर हुए हैं, जिससे 22 स्कूलों में अतिरिक्त कक्षा कक्ष का निर्माण कराने वाले शिक्षकों पर कार्रवाई की तलवार लटक गई है। शासन के निर्देश पर कराई गई जांच के बाद ऐसे 22 शिक्षकों को चिन्हित किया गया है, जिनके खिलाफ शीघ्र ही विभाग वसूली की कार्रवाई करेगा। जनपद के सभी ब्लॉकों के 709 परिषदीय स्कूलों के भवन जर्जरित घोषित किए जा चुके हैं, जिन्हें ध्वस्त करने के आदेश भी पिछले वर्ष दिए गए थे।
इस वर्ष जर्जर भवनों को ध्वस्त करने के लिए टेंडर प्रक्रिया भी कराई गई, लेकिन जर्जर भवनों की लागत अधिक होने से ठेकेदारों ने बोली नहीं लगाई थी। लिहाजा विभाग ने पुनः जर्जर भवनों का मूल्यांकन कराकर लागत को कम किया, लेकिन इस बीच शासन ने पंद्रह वर्ष के अंदर जर्जर हुए भवनों की सूचना मांगी। साथ ही ऐसे जर्जर भवनों का निर्माण कराने वाले निर्माण प्रभारियों, शिक्षकों का ब्यौरा भी तलब किया, जो जाँच में 22 जर्जर भवन ऐसे मिले जो निर्माण के बाद 15 वर्ष के अंदर ही जर्जर हो गए। इससे स्पष्ट है कि निर्माण प्रभारियों ने कमीशन खोरी व कमाई के चक्कर में बच्चों के भविष्य को दांव पर लगाते हुए घटिया सामग्री का प्रयोग किया। लिहाजा नए भवन पंद्रह वर्ष के अंदर ही जर्जर हो गए, जिससे इन्हें ध्वस्त करना कराने की नौबत आई है। नए कक्षा कक्ष का निर्माण कराए जाने के बाद पंद्रह वर्षों के अंदर 22 स्कूलों के कक्ष जर्जर हुए हैं, जिससे इन्हें जर्जर घोषित करते हुए ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है। इनके निर्माण प्रभारी रहे शिक्षकों का उत्तरदायित्व निर्धारित करते हुए वसूली और विभागीय कार्रवाई की जाएगी। डॉक्टर लक्ष्मीकांत पांडे, बीएसए। यह परिषदीय विद्यालय दे रहा निजी स्कूलों को कड़ी टक्कर। बस्ती सदर ब्लॉक के परसा जागीर गाँव में स्थित कंपोजिट परिषदीय विद्यालय एक ऐसा विद्यालय है जो निजी विद्यालयों को कड़ी टक्कर दे रहा है। इस विद्यालय में ऑडियो वीडियो के माध्यम से पढ़ाई होती है। इसके अलावा खेल संगीत भी बच्चों को सिखाया जाता है। विद्यालय को स्मार्ट क्लास बनाया गया है। एक ओर जहाँ परिषदीय विद्यालयों में नामांकन कम होने को लेकर शिक्षकों की ओर से आधुनिक संसाधनों का रोना रोते हैं, वहीं परसा जागीर गाँव में स्थित कंपोजिट विद्यालय क्षेत्र आधुनिक संसाधनों से लैस हैं। यहाँ प्रधानाध्यापक सहित शिक्षकों के सेवाभाव से विद्यालय को स्मार्ट बना दिया है। शिक्षकों के हमेशा अपग्रेड रहने से यहाँ अभिभावकों का निजी स्कूलों की अपेक्षा इस सरकारी विद्यालय में एडमिशन करना चाहते हैं। विद्यालय में 510 बच्चों का नामांकन है, जबकि यहाँ मात्र सात शिक्षकों की तैनाती है तैनाती है। विद्यालय प्रबंध समिति की पहल पर शिक्षित लोग अपना कुछ समय बच्चों को देते हैं। प्रधानाध्यापक डॉक्टर शिव प्रसाद ने बताया कि जब उन्होंने 2005-6 में कार्यभार ग्रहण की, तब यहाँ महज सिक्सटी सेवन बच्चे थे। स्वयं शिक्षकों तथा विद्यालय प्रबंध समिति के आपसी सहयोग से छात्र संख्या प्रतिवर्ष बढ़ रही है। विद्यालय के सभी कमरों में टाइल्स लगा है। परिसर में पर्यावरण संरक्षण के लिए 125 प्रजाति के जैविक पौधे का रोपण किया गया है। सभी बच्चों को बैठने के लिए कुर्सी बेंच उपलब्ध है। बच्चों को पढ़ने के लिए पुस्तकालय भी बनाया गया है। यह सभी कार्य जन पहल, जन सहयोग और शिक्षा सेवा भाव के कारण संभव हुआ है। अब विद्यालय में बच्चों के बैठने के लिए पर्याप्त जगह नहीं है। विद्यालय में प्रवेश बंद कर दिया गया था। इसको लेकर कुछ अभिभावकों ने शिकायत भी की थी, लेकिन शिक्षकों की तुलना में छात्रों की संख्या ज़्यादा होने के कारण प्रवेश नहीं लिया जा रहा है। संसाधन मिले तो बच्चों को प्रवेश देकर उन्हें गुणवत्तापरक शिक्षा दी जाएगी। परिषदीय विद्यालयों को स्मार्ट क्लास बनाया जा रहा है। कई विद्यालयों में स्मार्ट क्लास स्थापित किया जा चुका है। अन्य विद्यालयों में भी इसको लेकर पहल जारी है। आगे और भी विद्यालयों को स्मार्ट क्लास बनाकर पढ़ाई बेहतर की जाएगी। जगदीश शुक्ला, बीएसए।
बेसिक शिक्षा विभाग के खाते में रकम, फिर भी नौनिहाल झेल रहे सर्दी का सितम। अमरोहा, बेसिक शिक्षा विभाग के खाते में रकम होने के बाद भी चौंसठ हजार चार सौ बावन बच्चों के अभिभावकों के खाते में धनराशि ट्रांसफर नहीं की गई है। इस कारण छात्र छात्राएँ घरेलू कपड़ों, स्वेटर और चप्पल में स्कूल आ रहे हैं। वहीं पहले चरण में इक्यासी हजार बच्चों के अभिभावकों के खाते में रुपए भेजे गए थे। जिले के अनुदानित मदरसे और परिषदीय स्कूलों में करीब डेढ़ लाख छात्र छात्राएँ पंजीकृत हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ के निर्देश के बाद सभी विद्यार्थियों के अभिभावकों के खाते में ग्यारह ग्यारह सौ रुपये स्थानांतरित किए जाने हैं ताकि स्वेटर, जूता मोजा और यूनिफॉर्म खरीद सकें। हालाँकि पहले चरण में 6 नवंबर को इक्यासी हजार चार सौ अट्ठाईस बच्चों के अभिभावकों के बैंक खाते में रुपए भेजने का दावा किया गया है। वहीं तकनीकी खामियों के चलते कई अभिभावकों के खाते में रुपए नहीं आए हैं। पचास दिन पहले करीब चौंसठ हजार छात्र छात्राओं के अभिभावकों के खाते में रुपए ट्रांसफर किए गए थे, लेकिन चौंसठ हजार चार सौ बावन बच्चों के अभिभावकों के खाते में अब तक रुपए नहीं आए हैं। इस कारण से छात्र छात्राएँ ठंड में भी बगैर जूता और घरेलू स्वेटर में आ रहे हैं। अभिभावकों के खाते में ग्यारह ग्यारह सौ रुपये भेजे जा रहे हैं। लगभग साठ प्रतिशत बच्चों के अभिभावकों को रुपए भेजे जा चुके हैं। Chandrashekhar BSA. ITR filing, income tax विभाग की टैक्स पेयर से अपील, अंतिम समय का ना करें इंतजार, अभी फाइल करें अपना ITR. Income tax return file करने की अंतिम तारीख करीब है। ऐसे में टैक्स पेयर्स को लगातार समय से पहले आईटीआर भरने को सचेत किया जा रहा है। अब रविवार को आयकर विभाग ने टैक्स पेयर्स को ट्वीट कर एक बार फिर अलर्ट किया है। विभाग ने कहा कि आयकर रिटर्न दाखिल करने की आखिरी तारीख 31 दिसंबर है। करदाताओं को आखिरी दिन का इंतजार नहीं करना चाहिए। 31 दिसंबर 2021 है अंतिम तारीख। आईटी विभाग ने ट्वीट में कहा कि साल का अंत आ गया है, इसलिए असेसमेंट ईयर 2021-22 के लिए आईटीआर फाइल करने की तारीख तय है। अंतिम दिन तक प्रतीक्षा न करें, आईटीआर फाइल करें। असेसमेंट ईयर 2021-22 के लिए आईटीआर दाखिल करने की तारीख 31 दिसंबर 2021 है। चार करोड़ तिरालीस लाख सत्रह हजार छः सौ सतानबे आईटीआर दाखिल किए गए। विभाग के अनुसार 25 दिसंबर तक कुल चार करोड़ तिरालीस लाख सत्रह हजार छः सौ सतानवे आईटीआर दाखिल किए गए हैं, जिसमें ग्यारह लाख अड़सठ हजार सत्ताईस आईटीआर उसी दिन दाखिल किए गए हैं। चूँकि वित्तीय वर्ष 2021 के लिए व्यक्तिगत करदाताओं के लिए आयकर रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तिथि 31 दिसंबर है, विभाग ने बताया कि ई फाइलिंग में वृद्धि हुई है। आयकर विभाग ने घोषणा की है कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने 1 अप्रैल 2021 से 20 दिसंबर 2021 तक एक दशमलव तीन आठ करोड़ से अधिक करदाताओं को एक लाख चौवालीस हजार तीन सौ अट्ठाईस करोड़ से अधिक का रिफंड जारी किया है।
परिषदीय विद्यालयों में दम तोड़ रहा मिशन कायाकल्प। बलिया मिशन कायाकल्प योजना के तहत परिषदीय विद्यालयों को मूलभूत सुविधाओं से सुसज्जित करने की योजना ज़िले में दम तोड़ती नज़र आ रही है। हाल यह है कि विद्यालयों में चारदीवारी, शौचालय, शुद्ध पेयजल, बिजली, डेस्क बेंच नहीं है। विभाग का कहना है कि ग्राम पंचायतें इस दिशा में गंभीर नहीं है। कायाकल्प योजना के तहत 2250 के सापेक्ष अब तक 19 बिंदुओं पर महज नवासी विद्यालय ही संतृप्त हैं। 1460 परिषदीय विद्यालयों में योजना के 14 पैरामीटरों को पूरा किया गया है। ज़िले में करीब पाँच फ़ीसदी ऐसे भी स्कूल हैं जहां अब शुद्ध पेयजल की व्यवस्था नहीं हो सकी है, जबकि सत्तर प्रतिशत स्कूल में सबमर्सिबल भी लग चुके हैं। इसके उलट कायाकल्प योजना से संतृप्त होने वाले पचास फ़ीसद परिषदीय स्कूलों में अभी बच्चे दरी व टाट पर बैठकर पढ़ाई करने को विवश हैं, जबकि बयालीस प्रतिशत विद्यालय आज भी बगैर चार दीवारी के संचालित हो रहे हैं। हालाँकि इन सबके बीच अच्छी बात क्या है कि इक्यानवे प्रतिशत स्कूलों में बालक बालिकाओं के लिए और अट्ठासी फ़ीसदी सरकारी विद्यालयों में बच्चों के लिए शौचालय की व्यवस्था उपलब्ध है। बेसिक शिक्षा विभाग के कायाकल्प योजना के लिए जिला समन्वयक सत्येंद्र राय ने बताया कि कायाकल्प कराने की ज़िम्मेदारी ग्राम प्रधान व सचिव की है, उन्हें बेहतर ढंग से काम करना चाहिए। मिशन कायाकल्प योजना से जिन गाँव में पैसा था तो वहाँ के ग्राम प्रधान काम करा दिए। अब तक जो विद्यालय योजना से संतृप्त नहीं हुए हैं उनको शीघ्र ही कायाकल्प योजना के सभी पैरामीटरों पर संतृप्त कराया जाएगा। नवनियुक्त शिक्षकों की सत्यापन सूची में गोलमाल का मामला उठा। फर्रुखाबाद प्राथमिक शिक्षक संघ ने नवनियुक्त शिक्षकों की सत्यापन सूची को लेकर गोलमाल कराने का आरोप लगाया। इसके साथ ही जिन शिक्षकों को सत्यापन प्राप्त है उनकी सूची कार्यालय में चस्पा कराने की मांग की। नए शिक्षकों के वेतन और एरियर को लेकर की जा रही लापरवाही का भी मामला मसला उठाया है। दोस्तों, ये रहा आज का ब्रेकिंग न्यूज़। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।